ओम नमः शिवाय शिश्युप पुरान महात्मया शौनक जी के साधन विश्यत प्रश्न करने पर सूत जी का उन्हें शिव पुरान के उत्पिष्ट महिमा सुनाना शौनक जी ने पूछा महाग्यानी सूत जी आप संपुर्ण सिद्धानतों के ग्याता हैं प्रभो मुझसे पुरानों की कथाओं के सार्थ द्दुका विशे शुप से वर्णन कीजिए ज्यान और वैरा के सहित भक्ति से प्राप्त होने वाले विवेक के विद्धी कैसे होती है जथा सादु पुरिष्ट किस प्रकार अपने काम कोद आधी मांसिक विकारों का निवालन करते हैं इस घूर कलिकाल में जीव प्राया आसुर सुभाव के हो गए हैं उस जीव समुदाय को शुद्ध और ठाथ दैवी संपत्ति से युक्त बनाने के लिए सरसेष्ट उपाय क्या है आप इस समय मुझे ऐसा कोई शास्वत साधन बताईए जो कल्यानकारी वस्तुओं में भी सबसे उत्कृष्ट एवं परमंगलकारी हो तथा पवित्र करने वाले उपायों में फिस सर्वोत्तम पवित्र कारण उपाय हो ताथ बहुत साधन ऐसा हो जिसके अनुष्थान से शिक्रही अन्ता करण की विशेष शुद्धी हो जाए तथा उससे निर्मल चित्त वाले पुरिश को सदा के लिए शिव की टापती हो जाए शिसूची ने कहा मुनिस्टिष्ट शौनक तुम धन्य हो क्योंकि तुम्हारे हिदय में पुरान कथा सुनने का विशेष प्रेम इवं लालसा है इसलिए मैं शुद्ध बुद्धी से विचार कर तुमसे परम उत्तम शास्त का वर्डन करता हूँ वत्स वह संपोन शास्तों के सिद्धान से संपन भक्ती आदी को बढ़ाने वाला तथा भगवान शिव को संदुष्ट करने वाला है कानों के लिए रसायन अम्रिस्ट सरोग तुथा दिव्य है तुम उसे शवन करो मुने वह परम उत्तम शास्त है शुप पुरान जिसका पुर्व गाल में अगवान शिव नहीं प्रवचन किया था यह काल रूपी सर्व से प्राप्त होने वाले महांत्रास का विनाश करने वाला उत्तम साधन है गुडदेब व्यास ने सनत कुमार मुनी का उबदेश पाकर बड़े आदर से संच्छेप में ही इस पुरान का पतिपादन किया है इस पुरान के पढ़ियन का उद्देश है कल्यूक में उत्पन होने वाले मनुश्यों के परम हिद का साधन या शिव पुरान परम उत्तम शास्त्र है इसे इस खुतल पर बगवान शिव का वांग में सरूप समझना चाहिए और सब प्रकार से इसका सेवन करना चाहिए इसका पठन और शवन सर्वसाधन रूप है इससे शिव भक्ति पाकर सेश्टम इसमी में पहुंचा हुआ मनुश्य शिक्र ही शिव प्रत को प्राप कर लेता है इसी लिए संपूर्ण यतन करके मनुश्यों ने इस पुराण को पढ़ने के इच्छा की है अत्वा इसके अध्यन को अभिष्ट साधन माना है इसी तरह इसका पेम पुर्वक्षमन भी संपूर्ण मनोबांचित फनों को देने वाला है पगवान शिव के इस पुराण को सुनने से मनुश्यों सब पापों से मुक्ष हो जाता है तथा इस जीवन में बड़े बड़े उत्कुष्ट भोगों का उप्भोग करके अंत में शिव लोग को प्राप कर लेता है यह शिव पुराण 24 हजाश लोकों से युप्त है इसकी साथ संगिताएं हैं मनुश्य को चाहिए कि वह भक्ति ज्यान और वैराग से संपन हो बड़े आदर से इसका शवन करे साथ संगिताओं से युप्त या देवश्यु पुराण परबं परमात्मा के समान विराजमान है और सबसे उत्कुष्ट कती पदान करने वाला है जो निरंतर अनुसंधान पुर्वक इस शवन पुराण को बाचता है अत्वा नित्य परैम पुर्वक इसका पाठ मात्र करता है वह पुर्ण्यात्मा है इसमें संश्या नहीं है जो उत्म पुद्धी वाला फूरिश अंत काल में भक्ती पूरवक इस पुरान को सुनता है उस पर अत्यंत प्रसंद होकर भगवान महेश्वर उसे अपना पद पुरान करते हैं जो प्रतिदिन आदर पूरवक इस शिव पूरान का पूजन करता है वह इस संसार में संपूर भोगों को भूग कर अंत में भगवान शिव के पद को प्राप कर लेता है जो प्रति दिन आलस रहित हो रिश्मी वस्तर आदी के विश्तन से इस शिव पुरान का सत्कार करता है वह सदा सुखी होता है यह शिव पुरान निर्मल प्रता भगवान शिव का सर्वस्व है जो इह लोग और परलोग में भी सुख चाहता हो उसे आदर के साथ प्रत्न पुर्वक इसका सेवन करना चाहिए यह निर्मल एवं उत्तम शिव पुरान धर्म अर्थ काम और मोख्ष रूप चारों पुर्शार्टों को देने बाला है अता सदा प्रेम पुर्वक इसका स्रवन एवं विशेश पार्ट करना चाहिए जय महादेव